हेलो एवरीवन, नमस्कार सभी को, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube platform jrfadda Hindi medium पर। तो हम आज अपने इस सेशन पे बात करने वाले हैं कि हमारे UGC NET June 2024 के लिए paper 1 की दो सबसे इंपॉर्टेंट इकाई, दो सबसे इंपॉर्टेंट यूनिट हमारी हो जाती है भैया मैथ्स और डीआई, और जिसमें हमारे पास श्योरिटी है कि भैया क्वेश्चन आना ही आना है। पांच प्रश्न आपके डीआई के आएंगे ही आएंगे, हमें पता है। तो उसकी जो प्रैक्टिस है हमें कैसे करनी है, क्या अप्रोच हमें लगानी है, ठीक है जी, क्या हम एमसीक्यू सॉल्व करें या हम PYQs की तरफ भी हमें जाना चाहिए, करें तो कौन से सॉल्व करें। तो इन सारी बातों का जो जवाब है आज आपको अपने इस सेशन पे मिलने वाला है। तो चैनल पे यदि पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना है। योगेश मेरा नाम है, jrf अड्डा अपना चैनल है। चैनल पे paper 1 और पेपर 2 दोनों की तैयारी UGC NET June 2024 को टारगेट करते हुए बढ़िया तरीके से जो है करवाई जा रही है। तो यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भैया चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लेना है। बात ऐसी है कि भैया कैसे करें हम मैथ्स और डीआई की तैयारी या प्रैक्टिस। देखो सबसे पहले तो इंपॉर्टेंट चीज हमारी हो जाती है, क्या हो जाती है कि आपको अपना बेस सबसे पहले क्लियर करना है। देखो दो तरीके के बेटा हमारे पास लर्नर है, दो तरीके से हमारे पास लर्नर है। ऐसे लर्नर जिनका जो बेस है मैथ्स की तरफ अच्छा है और जिनका बेस जो है नहीं बना हुआ है। तो यदि जिन्होंने अपना बेस बना लिया है या मैं बात करूं जिनके बेसिक्स क्लियर हैं, तो उनको जो है सबसे पहले देखने चाहिए, सबसे पहले देखना चाहिए आपके PYQs कि भैया PYQs जो है किस लेवल के आ रहे हैं। मैं तो बोलूंगा कि आप दोनों जो है इस वाली कैटेगरी के और दोनों कैटेगरी के जो बच्चे हैं एक बार आप लोग पीवाईक्यू देखो, क्योंकि पीवाईक्यू देखने से भैया हमें पता चल जाता है कि किस लेवल का जो है हमसे क्वेश्चन, हमसे प्रश्न जो है आप सभी का पूछा गया है। ठीक है जी। इसके बाद पीवाईक्यू भैया आप सभी ने देख लिया, उसके बाद एक इंपॉर्टेंट चीज हो जाती है क्या, क्या सबसे पहले आपको अप्रोच लगानी आनी चाहिए। आप सभी को जो है अप्रोच लगानी आनी चाहिए कि भैया प्रश्न जो है हम लोग कैसे सॉल्व करें। और वो अप्रोच है, मुझे मेरा ये मानना है कि भैया अप्रोच जो है, देखो झूठे वादे या झूठे दिलासे मैं नहीं दूंगा एग्जाम टाइम पे। अप्रोच जो है तभी हम लोग लगा पाएंगे जब जो है हमारे हमारे जो कंसेप्ट्स हैं, हमारे जो कंसेप्ट्स हैं बेटा वो हमारे क्लियर होंगे। यदि आपके कंसेप्ट क्लियर है डेफिनेटली आप लोग अप्रोच लगा पाओगे। तो सबसे पहले मतलब टारगेट आपको बनाना है कि कुछ ऐसे हमारे पास इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं मैथ्स के। मैं अभी मैथ्स की बात कर रहा हूँ। आपका परसेंटेज हो गया, प्रतिशत, औसत आपका हो गया, अनुपात आपका हो गया, आपका लाभ हानि हो गया, चक्रवृद्धि ब्याज, सरल ब्याज, आपका ट्रेन वाले क्वेश्चन, आपके नाव और धारा वाले क्वेश्चन, ये तो भैया ऐसे टॉपिक है जहां से प्रश्न आपके nta द्वारा पूछे ही जाते हैं, तो इनको तो हम छोड़ नहीं सकते हैं। तो मतलब आप देखो यदि आपने अभी भी कुछ भी नहीं करा है तो मैं तो ये बोलूंगा तो बिल्कुल बेसिक्स लेवल से जो है, बेसिक लेवल से जो है तैयारी शुरू कर दो। ऑलरेडी मेरी क्लास रात को 9 बजे हो रही है, मैं तो बोलूंगा जहां से भी आपको अच्छा लग रहा है भैया वहां से पढ़ो। पर देखो ये जो क्वेश्चन है अपन को छोड़ के नहीं आने हैं। वहीं मैं यदि आप सभी को बात करूं भैया डीआई की, डीआई में हमें क्या करना है भैया, डीआई में बिल्कुल बिल्कुल सबसे पहले आपको मान लो, मैं तो ये मान के चल रहा हूँ कि डीआई सॉल्व नहीं करनी आ रही है। मैं हर क्लास में, यदि आप लोगों ने देखा होगा, मैं हर क्लास में यही बोल रहा हूँ कि पहले आप लोग डीआई को समझो, डीआई को समझने की कोशिश करो कि भाई किस प्रकार की जो सूचना है आप सभी को इस डीआई में दी गई है और हमें निकालना क्या है। तो हम लोग अप्रोच कैसे लगाएं, बिल्कुल बेसिक जो डीआई है ना उनको सॉल्व करने का सबसे पहले प्रयास करो। हम ये मान के चल रहे हैं कि हमारे एग्जाम में अभी 40 से 50 दिन का समय है, 40 से 50 दिन का समय है, और मैं ये बोलूंगा कि यदि आप लोग आज से भी, आज से भी यदि शुरू करते हैं डीआई और एक दिन में यदि दो डीआई आप लोग लगाते हैं, कितना ज़्यादा नहीं बोलूंगा भैया, एक दिन में दो डीआई भी लगाते हैं तो आप देखो इस 40 से 50 दिन में आप लोग 100 डीआई सॉल्व कर चुके होंगे, 100 डीआई जो है सॉल्व कर चुके होंगे। मतलब मिनिमम तो भैया आपको 100 तो करनी है, इससे तो कम क्या ही करोगे, फिर हम लोग एक्सपेक्ट ही नहीं कर सकते इन चीज़ों को। अब इन 100 डीआई में सभी सारी दुनिया भर की तरह की डीआई हमारे पास आ जाती है। आप लोग देखोगे यहाँ पे मिसिंग डीआई आ गई, टेबुलर फॉर्म में हो गया, डबल टेबल वाला हो गया, ठीक है, हर तरीके की डीआई जो है आप लोग सॉल्व कर पाओगे। मैक्सिमम जितना आप लोग कर सकते हो उसके लिए कोई मना ही नहीं है, करोगे तो बढ़िया ही है, प्रैक्टिस आप सभी की वहां पे जो है होने वाली है, राइट। तो यहाँ पे भैया हमें ये देखना है और बिल्कुल बेसिक लेवल से, अब एक एक दिन मान लो आज आपने बहुत बेसिक डीआई सॉल्व करी दो, नेक्स्ट डे आप कर रहे हो तो एक लेवल ऊपर वाले डीआई उठा लो और उसको सॉल्व करने लग जाओ, बात ऐसी है। पर डीआई के लिए कुछ ऐसे चार पांच हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाते हैं मैथ्स के जो आपको आना चाहिए। भैया प्रतिशत सबसे पहले, अनुपात रेशियो आप सभी को आना चाहिए, ठीक है। उसके अलावा एवरेज हमें आना चाहिए, उसके अलावा आपका लाभ हानि वाला वो हमें आना चाहिए। तो मतलब यहाँ से जो है टाइम एंड वर्क में भी आजकल जो है डीआई हमारी पूछने लग गया है। तो वो मतलब सारे के सारे जो टॉपिक है मैथ्स के वो कहीं से भी जो है डीआई आप सभी से एग्जामिनेशन में आपके nta द्वारा पूछा जा सकता है। तो हमें जो है भैया उसके लिए तैयार रहना है। अब दूसरा हमारे पास भैया ये डाउट होता है क्या कि हम जो है PYQ सॉल्व करें या फिर हम फ्यूचर एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं वो हम लोग सॉल्व करें। तो भैया मैं आप सभी को सजेस्ट करना चाहूंगा कि पहले भैया आप लोग PYQ देखें। PYQ देखने का क्या है तरीका, क्यों नहीं मैं बता रहा हूँ। PYQ हमें इसलिए देखना है क्योंकि जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है भैया आपके एग्जामिनर ने सेट किए हैं, आपका जो एग्जाम ले रहा है वो सेट करके गया है, तो उस लेवल के जो है हम लोग सोच पाएंगे और उस लेवल के जो है क्वेश्चन करा पाएंगे, ठीक है जी। इसके लिए जो है ऑलरेडी मैं आप सभी को बताना चाहूंगा, क्रैश कोर्स जो है ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया है पेपर वन की, यदि आप लोग तैयारी करना चाहते हैं हिंदी मीडियम से, और ऑल दो बायोलिंगुअल में ही होगा। क्रैश कोर्स पेपर वन का भैया कंसेप्ट और क्वेश्चन के साथ स्टार्ट कर दिया है, 2499 में है, लेना चाहते हो तो 10% डिस्काउंट अर्ली बर्ड आप लोग ले सकते हो, जिससे कि जो मई के महीने में भैया हम लोग जो है पूरा का पूरा क्रैश कोर्स करेंगे। भैया तीन यूनिट जो है मैं आप सभी की इसमें लेने वाला हूँ, मैं लेने वाला हूँ जिसमें आपकी मैथमेटिकल रीजनिंग होगी, ठीक है जी, आपकी लॉजिकल रीजनिंग होगी, प्लस आपकी यहाँ पे डीआई होगी, और तीनों के मैं क्या करवाने वाला हूं, पिछले 10 साल के पिछले 10 साल के PYQ में करवाने वाला हूं। तो मतलब 2024 चल रहा है, 2014 से जो है PYQs हम लोग करने वाले हैं, सो दैट इतने सारे मैथ्स में इतने सारे नंबर ऑफ क्वेश्चन हमारे पास होंगे, साथ में PYQs हम लोग सॉल्व कर रहे होंगे, कंसेप्ट पे हम लोग बात कर रहे होंगे, प्रैक्टिस अपने आप हमारी हो जाएगी। और PYQ पे मैंने क्यों फोकस किया है, क्योंकि भैया मैथ्स DI में यदि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करोगे तो आइडिया लग जाएगा किस तरीके के प्रश्न बन रहे हैं, और हमारे पास क्वेश्चन भी करने के लिए ज़्यादा हो जाएंगे। बाकी जो टीचर्स है, बाकी जो एजुकेटर्स हैं आपके, वो जो है अपने अपने यूनिट्स करवाएंगे कंसेप्ट एंड क्वेश्चंस के साथ में। तो यदि आप लोग बैच से जुड़ना चाहते हैं तो बिल्कुल आज ही जो है दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं, jrf अड्डा एप्लीकेशन आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। ये तो रही बात। तो मतलब मैं आप सभी को बोलना चाहूंगा कि भैया सबसे पहले तो आप लोग क्या करो, आप लोगों को भैया PYQ तो करने ही करने हैं। यदि आप PYQ ऐसा सोच रहे हैं कि मैं PYQ छोड़ के जाऊंगा तो मान के चलिए कि कहीं ना कहीं अपन जो है बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। तो आशा करता हूं कि सब कुछ क्लैरिटी आप सभी को मिल गई होगी। नहीं है तो भैया कमेंट करके पूछ लीजिएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। डेली रात को 9 PM 9 बजे जो है मेरी क्लास तो चल ही रही है। 9 बजे डेली जो है हमारी क्लास होती है जिसमें हम तीनों यूनिट डिस्कस कर रहे हैं, LR, आपका DI और आपकी मैथमेटिकल रीजनिंग। ठीक है, तीनों का मैं जो है बिल्कुल निचोड़ करवा दे रहा हूं रात को 9 बजे, तो बिल्कुल ज्वाइन द सेशन, और साथ में आप क्रैश कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया सेशन में जुड़ने के लिए, बने रहिए jrfadda hindi medium के साथ। धन्यवाद।